अजमेर की कोतवाली थाना पुलिस ने मध्य प्रदेश राजगर की चोर गैंड के तीन सदस्यों को गिरफतार किया है, जिनके पास धारदार चाकू भी मिला है, इसे लेकर आरोपियों पर आर्म्स एक्ट में मुकदमा दर्जकर काररवाय की जा रही है। मामले की जानकारी देते हुए थाने के प्रभारी शमशेर खान ने बताया की मुकबिर से सूचना मिली की मध्य प्रदेश चोर गैंड के सदस्य थाना क्षेत्र में घूम रहे हैं, जिनके पास चाकू है और वह किसी वारदात की फिराक में हैं, इस बात की सूचना मिलने पर पुलिस ने टीम का गठन कर आरोपियों की तलाश शुरू की और उन्हें गिरफतार किया गया। उन्होंने बताया कि आरोपियों के पास चाकू भी बरामद हुआ है, जिसे लेकर पुलिस जांच में जुटी है, यह आरोपी मध्य प्रदेश राजगर के रहने वाले बलद किया जाएगा। यह जो तीनवें हैं पूर में चोरी की वार्दातों में लिप्ण में लिप्णा रहे हैं। तेक्राइम रिकोर्ड के ईइनका पुलना रिकॉर्ड बिखेनọnको पर रिकोर्ड गरीया न्हें ताफे तुझ मेंक ठीने वथेयां हैं जुटी बल्दacjiराल और लक्ष्मन। पूर्म में का क्राइम रिकॉर्ड है जो पत्रावली में से लग में कियाना है